Drishti IAS के Daily Current News programme में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है Mahatma Jyotiba Phule की जयंती। आज यानी 11 अप्रैल को समाज सुधारक Mahatma Jyotirao Govindrao Phule की जयंती है। महात्मा फुले 19वीं शताब्दी के महान समाज सुधारक, चिंतक, दार्शनिक एवं लेखक थे। ज्योतिराव फुले को Jyotiba Phule और महात्मा फुले भी कहा जाता है। उनका जन्म 11 अप्रैल 1827 को महाराष्ट्र के सतारा में हुआ था। इनका विवाह सावित्रीबाई से हुआ था। इन्होंने समाज में विद्यमान विभिन्न प्रकार की कुरीतियों जैसे छुआछूत, विधवा महिलाओं की दयनीय स्थिति आदि के खिलाफ आवाज उठाई। महात्मा फुले ने अस्पृश्यता उन्मूलन और जाति व्यवस्था, महिला मुक्ति और हिंदू पारिवारिक जीवन के सुधार सहित कई क्षेत्रों में उल्लेखनीय कार्य किया। उन्होंने जातिगत आधार पर शोषण के शिकार लोगों और महिलाओं की शिक्षा पर विशेष जोर दिया। इन्होंने 1848 में Pune में लड़कियों के लिए पहली बार स्कूल खोला। विधवाओं के दयनीय जीवन को देखते हुए फुले दंपत्ति ने उच्च जाति की विधवाओं के लिए एक आश्रम बनाया। वे छुआछूत और बाल विवाह के विरोधी थे, जबकि विधवा पुनर्विवाह का समर्थन करते थे। वे सभी लोगों के लिए समान अधिकारों के हिमायती थे। 1888 में Jyotiba Phule को महात्मा की उपाधि से सम्मानित किया गया। 28 नवंबर 1890 को Mahatma Jyotiba Phule का स्वर्गवास हो गया। महात्मा फुले के कार्य और लेखन ने भारत में जाति व्यवस्था में सुधार के लिए बाद के आंदोलनों को प्रेरित किया, जिसमें भीमराव जी अंबेडकर भी शामिल थे। उन्होंने अपने विचारों के प्रचार प्रसार के लिए कई रचनाएं की, जिनमें उनकी सबसे प्रसिद्ध कृति Gulamagiri है, जो 1873 में प्रकाशित हुई थी। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.